दोस्तों, Uttar Pradesh प्राचीन काल से ही भारत की राजनीति और शासन का केंद्र रहा है, चाहे बात महाजनपद या गुप्त काल की हो या फिर आजकल के समय की। यहाँ तक कि भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की शुरुआत भी Uttar Pradesh के मेरठ से ही हुई थी। आज की हमारी वीडियो इसी टॉपिक से संबंधित है। इस वीडियो में हम जानेंगे प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में Uttar Pradesh की भूमिका। ये बात है 1857 की, जब 29 मार्च को मंगल पांडे ने एक अंग्रेज़ अधिकारी की हत्या कर दी थी। हालांकि मंगल पांडे को पकड़ लिया गया और 8 अप्रैल 1857 को मंगल पांडे को फांसी दे दी गई। इसके बाद कुछ और सैनिकों ने भी विद्रोह किया, जिसकी वजह से अंग्रेज़ों ने उन्हें भी कैद कर लिया। लेकिन भारतीय सैनिक भी कहाँ पीछे रहने वाले थे। इन्होंने 10 मई 1857 को विद्रोह का बिगुल फूंक दिया और यहीं से हुई 1857 की क्रांति की शुरुआत। आइए देखते हैं कि Uttar Pradesh में यह क्रांति कैसे फैलती गई। दोस्तों, 1856 में लॉर्ड डलहौजी ने Awadh के नवाब वाजिद अली शाह को उनकी गद्दी से हटाकर Awadh को अंग्रेजी क्षेत्र में मिला लिया था। इस सारे घटनाक्रम से Awadh की जनता काफ़ी नाराज़ थी। क्रांति की खबर पहुंचते ही 30 मई 1857 की रात में लखनऊ की सैनिक छावनी में विद्रोह खड़ा हो गया। लखनऊ के बाद ये लोग Faizabad गए, जहां एक बड़े क्रांतिकारी Maulvi Ahmadullah Shah कैद थे। Faizabad में इन क्रांतिकारियों ने सरकारी खजाने पर अधिकार किया और मौलवी साहब को भी कैद से छुड़ा लिया, जिससे इन्हें एक अच्छा लीडर मिल गया। Faizabad से अंग्रेजी शासन को उखाड़कर इन्होंने यहाँ का शासन राजा मान सिंह के हवाले कर दिया और मौलवी साहब की लीडरशिप में ये चल दिए लखनऊ की ओर। लखनऊ की मुक्ति के साथ ही सारे Awadh पर क्रांतिकारियों का अधिकार हो गया। जुलाई में नवाब वाजिद अली शाह के 11 वर्षीय पुत्र बिरजिस कादर को Awadh का नवाब घोषित किया गया और उनकी माता Begum Hazrat Mahal संरक्षिका के रूप में शासन संभालती रही। इसके बाद सितंबर और अक्टूबर में क्रांतिकारियों और अंग्रेज़ों के बीच काफ़ी संघर्ष हुए और मौलवी साहब के नेतृत्व में क्रांतिकारियों ने कभी Colin Campbell तो कभी James Outram का सामना किया। आखिर में इन सारे अंग्रेज जनरल्स ने मिलकर मोर्चा लिया और अप्रैल 1858 तक लखनऊ पर अंग्रेज़ों का फिर से अधिकार हो गया। मौलवी साहब यहाँ से शाहजहाँपुर चले गए और Begum Hazrat Mahal नेपाल की तराई के जंगलों में चली गईं। तो इस तरह एक साल तक Awadh क्रांति का एक प्रमुख केंद्र रहा। Awadh के अलावा एक दूसरा प्रमुख क्षेत्र था रोहिलखंड, जहाँ 31 मई को सैनिकों ने क्रांति कर दी थी। इन सैनिकों का नेतृत्व किया था जनरल बख्त खां ने। जल्द ही बरेली से अंग्रेज़ों को भगाकर नवाब Khan Bahadur Khan को रोहिलखंड का नवाब डिक्लेयर कर दिया गया। बाद में Khan Bahadur Khan ने बख्त खां के नेतृत्व में 16,000 सैनिक दिल्ली में मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर की सहायता करने के लिए भी भेजे। रोहिलखंड के बाद अब बात करते हैं Kanpur की, जहां के नाना साहब भी लॉर्ड डलहौजी की राज्य हड़प नीति के शिकार हुए थे। नाना साहब ने ही Kanpur में क्रांति को लीड किया। Kanpur में क्रांति की शुरुआत 4 जून को हुई, जब क्रांतिकारियों ने खजाना लूट लिया। नाना साहब ने क्रांतिकारियों को लेकर 6 जून को खुला आक्रमण कर दिया। इसके बाद अंग्रेज़ों और नाना साहब और तात्या टोपे के बीच काफ़ी संघर्ष हुए, जिनमें कभी अंग्रेज जीते तो कभी क्रांतिकारी। लेकिन आखिरकार दिसंबर तक क्रांतिकारियों के पैर उखड़ गए और अंग्रेजी की पकड़ एक बार फिर से Kanpur पर मजबूत हो गई। नाना साहब और तात्या टोपे यहाँ से Jhansi की रानी की मदद करने के लिए चल दिए। Jhansi में भी 4 जून को ही क्रांति का बिगुल बज गया था।
बारह जून तक झांसी के किले से अंग्रेज़ों को खदेड़ दिया गया। रानी लक्ष्मीबाई को झांसी की शासिका घोषित कर दिया गया। अंग्रेज़ भले ही यहाँ से चले गए, लेकिन उन्होंने झांसी को यूं ही स्वतंत्र नहीं छोड़ दिया। मार्च अठारह सौ अट्ठावन में जनरल ह्यू रोज ने झांसी पर आक्रमण किया। रानी इन संघर्षों में घायल हुई और कालपी पहुंच गई। वहां से उन्होंने दोबारा झांसी स्वतंत्र कराने के लिए जद्दोजहद जारी रखी, लेकिन आखिरकार 17 जून को रानी लड़ते लड़ते वीरगति को प्राप्त हुई, जिससे क्रांति की आखिरी आवाज़ें भी धीरे धीरे मंद पड़ने लगीं। लेकिन इन सब के बीच एक बड़ी ही दुर्भाग्यपूर्ण घटना हुई इलाहाबाद में, जहां अंग्रेज़ों ने मानवता को भूलकर भयंकर नरसंहार किया। इलाहाबाद को मौलवी लियाकत अली के नेतृत्व में 6 जून को क्रांतिकारियों ने स्वतंत्र घोषित कर दिया, लेकिन कर्नल नील ने 11 जून को यहाँ आकर फिर से इलाहाबाद पर कब्जा जमा लिया और सैनिक शासन लगा दिया। कहा जाता है कि यहाँ बड़े भयंकर नरसंहार हुए और गांव के गांव तक जला दिए गए। लोगों की लाशें यहाँ पेड़ों पर लटकी हुई मिलती थी। इन सारे बड़े केंद्रों के अलावा Uttar Pradesh में दूसरी जगहों पर भी क्रांति खूब हुई, जैसे बांदा में नवाब अली बहादुर ने 14 जून अठारह सौ सत्तावन को क्रांतिकारी शासन स्थापित कर दिया, जिससे यहाँ भी इनडायरेक्टली नाना साहब का अधिकार हो गया। इसी तरह मेरठ के पास परीक्षितगढ़ में गुजरों ने विद्रोह किया और चौधरी कदम सिंह को अपना नेता चुना। तो दोस्तों, इस तरह रहा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में Uttar Pradesh का योगदान। Uttar Pradesh जहां इस सारी क्रांति का सेंटर रहा, वहीं कई महान क्रांतिकारियों जैसे झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, Begum Hazrat Mahal, नाना साहब, तात्या टोपे, मौलवी अहमदुल्ला शाह, खान बहादुर खां, नवाब अली बहादुर और बख्त खां जैसे महान नायकों की कर्मभूमि भी Uttar Pradesh रही।